नमस्कार अदब से सिरेकाल केमचो और जैसा की पता है मेरे मित्रों भाईयों बहनों मेरे छात्रों की भारत एक इतिहास रच चुका है और उसी इतिहास के बारे में जानने के लिए कंप्टीशन में जितने भी तरह के प्रस्ण चंद्रान थ्री से बन सकते हैं उसे आज हम प इतिहास रच चुका है वही चंद्रान थ्री जो चंद्रमा की सत्य पर सौफ्ट लेंडिंग कराने वाला तीसरा देश बन चुका है तो मिशन के लांज किया गया था विटा तो आपको पता है कि मिशन चंद्रियान 3 को 14 जुलाई 14 जुलाई 2023 को लांच किया गया था और जिस वीकल से लांच किया गया था उसका नाम क्या था बिटा LVM LVM 3M4 क्या नम था भी या LVM 3M4 यही नाम था उसका और 14 जुलाई 2023 को लांच किया गया और कब launch किया गया दो बज के 35 मिनट दो पहर का समय था जब इसको launch किया गया launching की सूचना ये कहा गया था बिटा कि ISRO के द्वारा ऐसा कहा गया था 6 जुलाई को ही इसको clear कर दिया गया था कि 14 जुलाई 2023 को चंद्रान्थि लांच किया जाएगा और ये तहीं किया गया कि 23 अगस्त 2023 को बेटा 5 बज के 27 मिनट पर ये पहुँचेगा चंद्रमा के दक्षडी दुरूप पर सौप्ट लेंडिंग करेगा लेकिन इसके समय में कुछ परिवर्तन किया गया और परिवर्तन करके ये बताया गया कि लेंडिंग का समय अब 6 बज के 4 मिनट कितना कर दिया गया 6 बज के 4 मिनट तो यहां से प्रस्न बन सकता है कि पहली बार लेंडिंग का समय कितना तैंक या गया था तो पांच बच के 27 मिनट इसमें परिवर्तन करके इसको कितना कर दिया गया छे बच के 4 मिनट इतनी बात के लिए आगे देखना भया इसमें आगी बताएगे कुछ important point आपके लिए रखे गए कि 2019 में दूसरा जो कि विफल लहा और 2023 में तीसरा किया गया तो कौन सा बेटा तीसरा है ये इसमें चंद्रियान 2 के समान एक लेंडर जिसका नाम रखा गया है विक्रम लेंडर का नाम क्या था विक्रम विक्रम सारा भाई के नाम पर इसका नाम विक्रम रखा गया और एक रोवर जिसका नाम रखा गया प्रज्यान और लेकिन इसमें आर्बिटर नहीं है बिटा जो चंद्रियान 3 है ना उसमें आर्बिटर नहीं है चंद्रियान 3 का लांच 37 थपित है उस जील का नाम पूली कट जील, तो सिरी हर कोटा अगर पुछा जाए किस जील में है, तो पूली कट जील में है, सारे के सारे पॉइंट आप क्रेटरे करते चलियेगा, जहां भी दिक्त होगी, कमेंट बॉक्स मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपको सारे प्रसुनों के जबाब मिलेंगे अगला कहता चंद्रियान 3 ने चंद्रमा की सता पर कब लेंड किया तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बेटा कि यह है विक्रम जो कि लेंड कर रहा बेटा कहाँ पर चंद्रमा की सता पर ठिक ना, और कभी किया, इसने 23 अगस्त को किया, जो जिसकी चर्चा भी हमने की थी, 23 अगस्त को किया, 2023, ठिक ना, समय पहले 527 था, इसको बदल कर बेटा, 6 बच के 4 मिनट कर दिया गया, तो 6 बच के 4 मिनट पर ही भारत ने इतिहास रज़ दिया, आगे देखना भी या, इसम मिशन चंद्रियान 3 को कहां से लॉंच किया गया था अभी हमने बताया कि मिशन चंद्रियान 3 को कहां से लॉंच किया गया था बैटा सिरी हर कोटा से लॉंच किया गया सिरी हर कोटा से लॉंच किया गया 37 धवन अंत्रिक्ष केंद्र से जो कि आंदर प्रदेश में है और किस चंद्रियान 3 के सफल लेंडिंग के बाद भारत चंद्रमा के दक्षिरी दुरूप पर पहुंचने वाला कौन सा देश बन गया तो दक्षिरी दुरूप पर पहुंचने वाला बेटा भारत प्रतम देश बन गया प्रतम देश बन गया लेकिन अगर आप से पूछे बेटा कि soft landing करने वाला soft landing करने वाला भारत कौन सा देश बन गया तो soft landing करने वाला भारत चोथा देश बन गया भारत के पहले कर चुके हैं soft landing रूस कर चुका है जो पहले USSR हुआ करता था ये कर चुका है अमेरिका USA कर चुका बिटा और चीन कर चुका है तो इन तीन देशों के बाद भारत चौथा देश बन गया है, ठीक न, अगला देखना भी, अगली बात यहां पर कीगी बटा, कि चंद्रियान 3 को किस रॉकेट से लॉंच किया गया, अभी हमने कहा, LVM 3M4, LVM 3M4 से इसको लॉंच किया गया, LVM का मतलब क्या होता भी बट अगली बात यहां पर की जाए, तो पूछा गया, चंद्रियान 3, मिशन का नेत्रिश बन गया, तो किस ने किया, तो मिशन का नेत्रिश बेटा, बहुत अच्छी बात है, यहां से बहुत important person बनता है, कि लखनों की एक महिला है, रितु करिधल, तो रितु करिधल के द्वरा, इसका नेत्रिश किया गया, रितु करिधल का जन्म बेटा, 1975 कब हुआ था, 1975 लखनों मी हुआ रितु करिधल, मिशन चंद्रियान टू की निदेशक भी रह चुकी है, मिशन चंद्रियान टू की निदेशक भी रह चुकी बटा, कौन, रितु करिधल, आगे समझना भीया, इसमें, अगली बात करा, चंद्रियान ट्री, मिशन के निदेशक की बात किते हैं, तो आपको है ना भया, एस मोहन कुमार, ये तो निदेशक हो गए, फिर अगर आपसे पूछा जाए बटा कि कुल कितना खर्च आया, अगर मैं चंद्रियान एक की बात करता हूँ, तो चंद्रियान वन में पहले कुल खर्च कितना आया था बेटा, कुल खर्च आया था 386 करोण, चंद्रियान टू में 988 करोण, लेकिन चंद्रियान थ्री में सबसे कम खर्च आया, और कितना आया बेट पूरे बहुत कम था ये इस रों ने चंद्रयांथरी मिसन के कौन सी 3 मुख उदैस निधर्किये थे तो इस रों ये बेट है इसके 3 मुख उद्देश सिन्धर्क किये थे चंद्रमां की सता पर सुरक्षित और नरम लेंडिंग पहला उदेश क्या था चंद्रमा की सता पर चंद्रमा की सता पर है न बहुत चंद्रमा की सता पर सुरक्षित और सौफ्ट लेंडिंग सता पर सुरक्षित सौफ्ट लेंडिंग ये पहला लक्षे था मतलब पहला उद्देश से था ये अगर मैं दूसरे उद्देश की बात करत strengthen तो दूसरा उद्देश इसका क्या था तो इसका दूसरा उद्देश से था जो वहां पर जाँच करेगा कि यहां पर मिर्दा कौन सी है यहां पर पानी के गण है की नहीं है विक्रम को और विक्रम ट्रांसफर को किस के पास बिटा इस रो के पास ठीक ना तीसरा लक्षे था वैग्यानिक आवलोकनों का प्रदर्शन वही तो है करेगा वैग्यानिक आवलोकन तो तीन आपको याद रखना बिटा ये तीन मुख्य उद्देश थे किसके मिसन चंद्रि ठीक न अगली बात यहां से की गे बिया कि मिशन चंद्रमा के लिए कौन सा मिशन बेटा तीसरा मिशन कौन सी मिशन है तो आपको पता बेटा तीसरा मिशन है अगर मैं पहले मिशन की बात करता हूँ तो पहला मिशन कब हुआ था बेटा 2008 में तो 22 अक्टूबर 2008 को पहला दूसरा वह था 22 जुलाई 2019 को इस समय इसरो की चीप थे बटा KC1 KC1 साब थे इसरो की चीप इस समय लेकिन वर्तमान में जुकिया गया 14 जुलाई 2023 को Dr. S. Somnath Dr. S. Somnath ठीक न एक-एक बात आपको किलियर होने चीए बटा एक-एक बात आपको किलियर होने चीए बहुत तेजी के साथ हम लोग कबर करेंगे टॉपिक को Mission Chandriyan 3 की थीम क्या है इस बार जो Mission Chandriyan 3 बटा उसकी थीम क्या रखे गए थी तो थीम रखे गए बटा Science of the Moon क्या रखा गया Science of the Moon Science of the Moon ठीक न बटा इसका मतलब होगा चंद्रमा का बिग्यान Science of the Moon इस बार की थीम रखे गए अगला देखना फटा बटा Mission Chandriyan 3 के Lander का क्या नाम रखा गया तो Lander का नाम बेटा बिक्रम सारा भाई के नाम पर इसका नाम बिक्रम रखा गया ठीक ना Lander का नाम बिक्रम था और Rower का नाम क्या था बेटा तो Rower का नाम है प्रग्यान जो Chandriyan 2 का भी यही नाम था बिया Chandriyan 2 में भी नाम यही रखे गये थे Lander और Rower के और आपको यहाँ पर दिख रहोगा बेटा Rower बिल्कुल देखे नीचे उतरता हो आपको दिख रहोगा जिसमें 6 पहिये 3 इधर, 3 इधर 6 पहिये लगे हुए है और इसमें आपको दिख रहोगा बेटा Solar Panel जो चंद्रमा के दक्षिरी दुरूपर चंद्रमा के दक्षिरी दुरूपर बेटा जो बिक्रम और Rower हैं यह चंद्रमा पर कितने दिन तक काम करेंगे तो चंद्रमा के एक दिन तक अर्था पिर्थिपी के 14 दिन तक काम करेंगे क्योंकि उतने दिन तक ही उनको चंद्रमा के दक्षिरूपर धूप मिल पाएगी इसमें भया एक हुईल में आपको असोक चक्र, क्या लगा हुआ असोक चक्र जब चंदरमा पर ये चलेंगे ना वहील, तो यहां पर असोक चकर के चिन छोड़ते हुआ जाएंगे तो भारत का जो चिन बेटा छोड़ता हो जाए कहाँ पर चंदरमा की सदा पर तो अब आपको गाना नहीं सुनना है कि तेरे वास्ते भलक से मैं तोड़ लाऊंगा अब तोड़ना नहीं वहाँ पहुंच जाना भीया सीधे सीधे ठीक ना अगला देखना अगला कहरा बेटा Moon Man of the India Moon Man of India के नाम से किसे जाना जाता है है ना Moon Man of India के नाम से किसे जाना जाता है तो देखे रहेंगे इनका इनका इस्ट्रक्चर और ये डाक्टर देखे भीया अन्ना दुरही ठीक ना आपको देख रहे है डाक्टर अन्ना दुरही अगला देखना बेटा Moon Abdomen चंद्रियान थ्री अभियान के परियोजना निदेशक अभी आपको बताएगे सारे के सारे कौन कौन से निदेशक क्या क्या थे सब कुछ बताएगया चंद्रियान वन अभियान के परियोजना निदेशक अगर आपसे पूछे बेटा तो मैली सामी अन्हा दुरही थे 2 के कौन थे बटा 2 के M बनीता 2 की कौन थी M बनीता थी और 3 की बात की जाए बटा यहाँ पर 3 आप को भी बताएगे 3 के कौन थे इसके पहले बताएगे ने 3 के कौन थे ठीक नअब देखना ध्यान से अगर यहाँ पर बात की जाए कुछ important fact कि तो बेटा जो कुल वजन था कुल वजन थो बेटा 49 kg था कुल वजन कितना था बेटा 49 kg था और जो propulsion module था जो propulsion module था इसका वजन बेटा 248 kg है lander अर्था तरे विक्रम का वजन कितना है तो विक्रम का वजन बीटा 1772 किलो ग्राम है और बीटा रोवर का वजन कितना 26 किलो ग्राम यह तीनों आपके याद होना चाहिए कुल वजन 4900 अगर मैं प्रोपल्र fpson 125 féण किलोग्राम लेंडर मद्र बीवर्र माड्यूल की बा gült arts किलो ग्राम यहां पर कहार है कि propulsion module में चंद्रमा की orbit से पिर्तिवी के spectral उस सर्जन और धुरुबिय metric map का ध्यन करने के लिए कौन सा अपकरण लगाए बहुत important बिटा कौन सा उपकरण लगाए गया तो उस उपकरण का नाम बिटा shape ish ape क्या नाम बिटा shape नाम है इसका full form अगर पूछ ले तो spectrum polarimetry spectrum polarimetry spectrum polarimetry of habitable planetary earth इसका full form होगा ठीक ना भया अगला देखना फटा पूछ आगे यहां पर बात कीजाए बिटा तो दूसरा कहा रहा है कि lander payload में तापी चालगता और तापमान को मापने के लिए कौन सा उपकरण लगाए गया है इसमें बिटा तापी चालगता और तापमान को मापने के लिए कौन सा उपकरण लगाए गया है तो chest कौन सा लगाए गया है C-H-A-S-T-E ये लगाएगे बटा इसको ऐसे लिखेंगे भी हम ठीक ना चेस्ट लगाएगे गया है जिसका नाम बटा चंद्रा सर्फेस थर्मो फिजिकल एक्सपेरिमेंट चंद्रा सर्फेस थर्मो फिजिकल एक्सपेरिमेंट ठीक ना अगला करा बैटा कि लेंडिंग अस्थल के आस पास भूकम गदिविधी कुम आपने के लिए जहां लेंड करेगा वहाँ पर भूकम की गदिविधी कुम आपने के लिए क्या लगाएगे बैटा इसमें तो उसका नाम है I.L.S.A. क्या नाम बैटा? I.L.S.A. नाम है अगला देखना भीया जितना बोलने बैटा है ना फुल फाम आप इसको लिख लिजिएगा ठीक ना गूगल कर लिजिए कहीं से भी लिखिएगा हमारे सुनाव लिख लिजिएगा प्लाजमा घनत्तो और इसकी बिबिदताओं का अनुमान लगाने के लिए कौन से यंत्र होता है लेंग मुयर प्रोब यल्पी लगा हो बेटा अगला देखना भी कि लेंडर अस्थल के असपास मौलिक संचना प्राप्त करने के लिए किस यंत्र का प्योग होगा बेटा एस्क एकसी और ल, यस इन दोनों का प्रियोग होगा अगर मैं एक्सी की बात करता हूँ इसका मतलब होगा बैटा अलफा पार्टिकल एकसरे इस्पेक्ट्रो मीटर अगर मैं यलाई बियस की बात करता हूँ बैटा यहाँ पर क्या होगा लेजर इंडूस्ट ब्रेक डाउन इस्पेक्ट्रो इसकोप है ना लेजर इंडूस्ट ब्रेक डाउन इस्पेक्ट्रो इसकोप अगला देखना भी या चंद्रमा की सांतिपूर मानो और रोबोटिक खोज के उद्देश से किसको नेतरुत में अमेरिका के नेतरुत में आर्टे मिस समझोता हुआ था और भारत ने 2020 में हस्ताक्चर किया था, भारत ने इस पर कब हस्ताक्चर किया था, 2020 में, ठिक ना, तो अमेरिका द्वारा किया गया था, चंद्रियान 3 के लिए प्रमुख राकेट इंजन का नाम क्या, तो अभी बताये गया, अभी बताये गया भीया ना भीया, तो चंद्रियान 3 राक जनी-क इंजन-20, तो CE-20 नाम यहाद रखना, आप, चंद्रियान 3 में कितनी module हैं? तो तीन module, कितनी module है? तीन module है, चंद्रियान 3 में कितनी module, तीन module आपको दिख रहूँएंगे बटा, नीचे हैं, तो पहला module कौन सा है? propulsion module पहला module बेटा propulsion module है अंतरिक्ष मिशन पर जाने वाले यान का पहला हिस्सा होता है जिससे propulsion module कहा जाता है ये किसी भी इस पेश सिप को उडान भरने की ताकत देता है ये किसी भी इस पेश सिप को बेटा उडान भरने की क्या देता जाएगा रोवर को चंद्रमा की सता तक सही तरीके से पहुंचाने की जिम दारी इसी के है, ठीक ना भया, मतलब यह गारजीव ने किसका रोवर का, पहुंचाएगा वहां तक, अगला चंद्रियान का यह तीसरा हिस्सा है रोवर, जो लेंडर के जरीये चंद्रमा की सता पर उतरेगा और फिर movement कर जानकारी जुटाएगा धर्ती पर भेजेगा ठीक न भई यही जुटाएगा जानकारी धर्ती पर भेजेगा यह कहा गया था कि जब बिक्रम सतापुर उतरेगा तो दो घंटे तक उसका गेट नहीं खुलेगा मतलब दो घंटे तक रोवर नहीं अगला के रहें हो सब्सक्राइगा बीचांँ चंड्रयान था उन्हीं से किया गिसी का संग्छक्त में एक डिया मिच्टरी तो चंड्यां इंहुत्रेषखTake को एक लेंडर द्वारा चंद्रमा की सता 2.1 किलोमेटर पहले ही चंद्रियान 2 क्रेस कर गया था और कुल समय लगा थे लगबग 48 दिन, कितना लगा थे 48 दिन लगा था चंद्रियान 2 मिशन के अस्थापित प्रग्यान रोर में पहियों की संग्या 6 थी वर्तमान में 6 ही है ठीक ना चंद्रियान 2 अभियान को भारत के किस अचाली रोकेट से लांच किया था तो GSLB, वही GSLB बटा है न भीया, जो किसका नाम था ELBM, ELBM 3 और EM4 का पुराना नाम है GSLB ठीक है, आगे दिखना भी चंद्रियान 3 मिशन की लांच के समय भारत के प्रणान मंती Nirmody किस देश की आतरा पड़ थे बिटा फ्रांस देश के, कहाँ पड़ थे और लेंडिंग के समय कहाँ पड़ थे तो लेंडिंग के समय बिटा, अफ्रीका कहां थे अफ्रीका, ठीक ना आगे देखना भी है यहां पर आपको दिख रहा बेटा कुछ कि खर्च उगरा कितना हुआ तो जो भी चीजे थी खर्च उगरा कितना हुआ तो पहले में खर्च बेटा 384 करोन और लांच 22 सक्टरबर 2008 को वजन 1380 किलोग्राम है ना दूसरे के अगर मैं बात करता हूँ चंद्रियान 2 की तो चंद्रियान 2 बेटा 22 जुलाई 2019 को लागत 970 करोन और वजन बेटा 3877 किलोग्राम ठीक ना तीसरे की बात करता हूँ 615 करोन खट एक साथ सब कुछ मिल गया आपको लांच 14 जुलाई 2030 को और वजन मिटा 4900 किलोग्राम ठीक ना आगे देखना बई स्क्रिन सॉट आप ले सकते हैं या जो भी आपकी मिरजिया पढ़ सकते हैं लेकिन इसका नोट्स आप जरूर बना लीजेगा कुछ अन्य तथि की बात के चंद्रमा का ब्यास बेटा कितना है 3475 किलोमीटर इसका ब्यास है चंद्रमा को गुर्तवा कर्षंट पिर्थिभी कि आप एक चा कितना बेटा एक बटेचे है ठीक ना इसलिए वहाँ पर वायमंडल नहीं है इसलिए चंद्रमा पर वायमंडल नहीं है चंद्रमा पिर्थिभी से कितनी दूर बटा 384,000,400 किलोमीटर लेबगदूर है कह रहा कि सबसे पहला मानो रहित अंतरिक शियान चंद्रमा के धरातल पर कब उतरा था बिटा तो 1906 में था जो रूस की तरब से बेजा गया था लूना टू कौन से था बिटा लूना टू लेकिन रूस के दोरा लूना वन भेजा गया था क्या बेजा गया था लूना वन दिगरी सेलसियस तक सहने की छमता है प्लस में और माइनेस दो सो तीन डिगरी सेलसियस तक सहने की छमता है वहाँ पर क्योंकि वहाँ पर हमेशा वहाँ पर बेटा क्या होगा कि टिम्परिचर दिन में इतना जादा हो जाता है और रात में इतना कम हो जाता है ठीक ना ऐसा कहा गया था बेटा कि लेंडिंग के समय जो बेग था उस बेग को 1.68 मीटर पर सिगंड कर दिया गया था लेंडिंग के समय ठीक ना भया लेंडिंग के बाद दरवाजा दो घंटे बाद खुलेगा ऐसा कहा गया ठीक ना दरवाजा कब खुलेगा दो घंटे बाद खुलेगा और चंद्रमा के 30 मिटर के उचाई से लेंड करना शुरू करेगा चलिए अब्यान अगस्त में ही इसलिए चला जाते बेटा क्योंकि अगस्त में की वहांपट धूप होती है तो लगभग आधे महीने तक होती आ दरिफ नहीं ओती है इसलिए चंद्रमा के एक दिन प्रतिभी के 14 दिन के बराबर होता है ठीक न तो हमने पूरा प्रयास कि आपको पूरा बताने का अगर आपको लगता है कहीं कुछ छूटा हुआ है, तो आप comment box में comment जरूर करिएगा, हम आसा करतें कि आपको class अच्छी लगी होगी, हमारे दोरह जो भी बाते बताई के होगी, आपको समझ में आया होगा, तो आप लोग class को like करिएगा, subscribe, share जरूर करिएगा, और comment जरूर करिएगा, class कैसी थी, कैसी नहीं थी और जो भी ना समझ मैं जोर पूछेगा तेक बात पुना इतियास रचने के उपलक्ष में बहुत बहुत बदाई गुडबाई, टेक केर, जय हिंद